2021 का पहला हफ़ता गुजर रहा है यूँ ही सोचने में आया कि पिछले कुछ सालों से हमारे जीवन में तलखियां आई है और अक्सर राजनातिक कारणों से भी अपनों से रूखापन और भी ज़्यादा बढ़ा है अरसे से हमारे अंदर तक ये गहरे बिठाला जा रहा है कि हम प्रताडित लोग हैं और हमें तीन सो वर्ष पुराने इतिहास का बदला वर्तमान लोगों से लिना है आदी जूट खबरें इतनी तेज फ्रीक्वेंसी में हम तक पहुँच रही हैं कि जब तक हम एक खबर की सच्चाई पता करते हैं दस और ठेल दी जाती है जैसे कई बार बोला गया जूट सच लगने लगता है वैसे ही निरंतर, वाट्स अप या फेस्बुक, पोस्ट और अंगिनत वीडियोज की आवर्ति से हम जूटों को सच मानने लगे हैं चाहे वो 2014 से भी पहले से प्रचारित नॉस्टोटमस की भविश्यवाणी का जूट हो या गानी नहरों के बारे में अनेकडोट सो मैंने ये सब खंगालते हुए पाया कि सत्ता अपनी लाइन लंबी करने के लिए पहले के पुरुशार्थियों को जड़ों से काट रही है और हम न जाने किस उन्माद में उसके हथियार बन रहे हैं हम घोर वाचालता के शिकार बन चुके हैं और त्रास्दी यह है कि हमें यही पसंद भी है और शायद सुविधा जनक भी जैसा मैंने कहा कि अभी तो साल शुरू ही हुआ है एक पॉज लेकर पीछे देखिया न एक उल्लसित भारत एक उन्मादित भारत बन रहा है राजनीती हमें खेमों में खड़ा कर रहे है कहां तो हम मिलकर भ्रशनेताओं के चुनोती देने का सोचते थे और कहां आज हम फिर उनके नए तरीकों के औजार बन रहे तो नए साल में मंधन करना तो बनता ही है न कि हम कुरूर तो नहीं होते जा रहे अगर हां तो हम आदिम सभिता के और जा रहे हैं और ये पूरे समाच के लिए एक भयावा प्रस्थान होगा सोचिएगा जरूर क्योंकि जब तक हम सोच सकते हैं तब तक ही हम जिन्दा कौम हैं जै हिंद